Hello Guys, तो आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे youtube channel food lovers पे। सो food lovers चैनल आपके सामने और एक नई रेसिपी लेके आया है, besan chilla. यस राइट, आप देख रहे होगे कि मैं प्याज कट कर रही हूँ, मैंने डायरेक्टली वीडियो स्टार्ट कर दिया। तो इस बार मैंने सोचा कि वीडियो थोड़ा सा अलग वे से स्टार्ट करती हूँ। मैं अपनी चॉपिंग और इनिशियल जो करती हूँ प्री प्रिपरेशन फॉर जब मैं कुछ भी रेसिपी दिखाती हूँ तो मैं अभी वही दिखा करते करते आपके साथ ये वीडियो भी शेयर करूँगी। तो आज हम दिखाने वाले हैं besan chilla, यानी कि उसको आप बोल सकते हो Veg Omlette. महाराष्ट्र में उसको बोलते हैं बेसनची पोळी। उसमें ज़्यादा बहुत सारे नहीं हैं, तो मैंने इसके लिए ऑलरेडी एक प्याज बारीक कट करके ले लिया है। आप आपकी क्वांटिटी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे बड़ा रहेगा तो एक प्याज ले लो, छोटा रहेगा तो दो प्याज ले लो। मैंने यहाँ पे दो प्याज ले लिए हैं। साइमल्टेनियसली ही मैंने दो टमाटर बारीक चॉप करके ले लिए। अभी आप देख सकते हो मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हमें besan ऐड करना है, जिसे ग्राम फ्लावर भी बोलते हैं। जितने का अपना besan आपको वेज chilla बनाना है उसकी क्वांटिटी के हिसाब से आप besan ले सकते हो। मैंने यहाँ पे थ्री छोटे बाउल्स besan लिया है। उसमें क्रिस्पी क्रिस्पी लाने के लिए, मीन्स क्रिस्पी टेक्सचर लाने के लिए, कुरकुरा टेक्सचर लाने के लिए मैंने थोड़ा सा इसमें चावल का आटा भी ऐड कर लिया है, जिसे राइस फ्लोर बोलते हैं। उसके बाद मैंने चॉप जो किया हुआ था ना, प्याज, टमाटर, कोथिम्बीर यानी कि धनिया, सब इसमें ऐड करके ले लिया है। ऐड ऑन आपको चाहिए तो आप थोड़ा सा इसमें ग्रीन चिली भी बारीक चॉप करके डाल सकते हो। मैंने नहीं डाले क्योंकि उसके रिप्लेसमेंट में मैं रेड चिली पाउडर यूज़ करने वाली हूँ। आपको चाहिए तो हाफ क्वांटिटी ऑफ हरी मिर्च और थोड़ा सा लाल मिर्च, दोनों का भी कॉम्बिनेशन डाल सकते हो। आपको तीखा कितना करना है ये। इसके बाद मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, हींग, उसके बाद जीरा पाउडर, धनिया पाउडर जो महाराष्ट्र में मिलता है कांदा लहसुन मसाला, वो भी इसमें ऐड करके ले लिया है। फर्स्ट हमें इसे अच्छे से मिक्स करके लेना है। मिक्स करने के बाद हमें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसे अच्छे से हमें एक पतला पेस्ट करके लेना है। आप, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जो डोसा बैटर की कंसिस्टेंसी रहती है ना, उससे थोड़ा सा पतला चाहिए हमें। तो एक बार और मैंने इसमें नमक भी ऐड किया है, मैं इनिशियल्स आपको बताना भूल गई थी, तो इसमें नमक भी ऐड करना है स्वाद अनुसार। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से ये घोल बना लिया है, यानी कि एक कंसिस्टेंसी आपको जो बैटर की चाहिए है, थिक कंसिस्टेंसी मीन्स आपको बैटर कितना पतला रखना है, ज़्यादा भी आपको ये बैटर गाढ़ा नहीं रखना है, इसका वाटरी कंसिस्टेंसी होना चाहिए। तो आप देख सकते हो मेरा ये बैटर रेडी हो गया है। अभी इसको हम अच्छे से दो तीन बार मिक्स कर लेंगे, क्योंकि देखो जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने ऐड किए हैं, मसाला और ये ये अच्छे से इस besan में मिक्स होना चाहिए। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। इसे अभी हम दस मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट बाद हम इसके चिलास बनाना शुरू कर देंगे। तो मैं देख सकते हो दस मिनट हो गए हैं, मैंने ये ढक के रख दिया था। अभी मैंने क्या किया, मीनवाइल एक पैन में पैन गैस पे रख के उसको गर्म कर ले लिया है। पैन जैसे ही गर्म होता है मैंने उस पर थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लिया है, यानी कि हमारा besan chilla पैन में चिपक ना जाए। मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन यूज़ किया, आपके पास जो भी पैन अवेलेबल रहेगा आप ले सकते हो। तो अभी देखो पैन गर्म हो गया है। मैंने यहाँ पे जो बैटर के रेडी करके रखा था, मैं उसमें से एक स्पून ऐड करके एक और दो स्पून, आपको जितना बड़ा chilla बनाना है आप उसके हिसाब से इसको स्प्रेड कर सकते हैं पैन में। अच्छे से हल्के हाथों से इसको स्प्रेड कर लो, क्योंकि देखो besan है तो उसको रोस्ट होने के लिए टाइम लगता है, ठीक है। तो एक बार इसको हम अच्छे से स्प्रेड करके लेंगे। आपको जितना बड़ा chilla बनाना है आप उतना बड़ा chilla बना सकते हो, आपको छोटे बनाने तो छोटे भी बना सकते हो। तो इसको अभी हम थोड़ा सा उसके बाद स्प्रेड होने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। देखो इसमें थोड़ा सा ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी पड़ेगी, क्योंकि बट ऑब्वियस besan को रोस्ट होने के लिए थोड़ा सा ऑयल की भी ज़रूरत है। ऑयल नहीं डालेंगे तो वो ड्राई हो जाएगा। अभी एक बार जो अच्छे से हमें इसको कुक करके लेनी, इसलिए हम इसमें लीड लगा के रखेंगे। लीड लगा के इसको पाँच से दस मिनट तक हम छोड़ देंगे, क्योंकि एक साइड जैसे हमारे अच्छे से पक्के रेडी हो जाएगी तो हम दूसरी साइड भी उसको लीड लगा के छोड़ देंगे। तो देखो मैंने थोड़ा सा और एक बार तेल लगा लिया है, ये अपने आप ही इसका वो एजेस छोड़ना शुरू कर देते हैं। अभी देखो थोड़ा बहुत आपका besan है तो टमाटर ये डाले तो थोड़ा बहुत ये अपने besan के चिले के साइड कभी टूटने के चांसेस रहते हैं, बट डरो मत, कुछ भी नहीं, आपका besan का chilla अच्छे से हो जाएगा, कुछ भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये एज ए साइड डिश आपको कभी भी ब्रेकफास्ट में खाना है तो ये हेल्दी ब्रेकफास्ट भी है, healthy snacks भी है, आप इवनिंग टाइम बना सकते हो। तो मैंने ये पलटी करके ले लिया है। अभी मैं दूसरी साइड में भी वो लीड लगा के थोड़ा सा ऑयल छोड़ के फिर लीड लगा दूंगी और इसको दूसरी साइड से भी पकने दूंगी। तो देखो पाँच से दस मिनट को ये कर दो। बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है गाइस। आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, आप इवनिंग snacks में, आपको कभी भी एज साइड डिश लंच और डिनर में चाहिए तो आप ये बना सकते हो इसको। बट कंटिन्यू अच्छे से आपको कुक करके लेना है। तो मैंने दो बार दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा तेल ऐड करके इसे अच्छे से besan को कुक करके लिया था, यानी कि हमारे वेज chilla को कुक करके लिया था। अभी आप देख सकते हो हमारा besan का chilla रेडी हो गया है। दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक, मैंने क्रिस्पी होने तक उसको पका के ले लिया है। अभी मैं क्या करूँगी, इसको एक सर्विंग प्लेट में ऐड करके इसको ग्रीन चिली पिकल के साथ सर्व कर सकते हो। आपके पास जो भी अचार रहेगा, मैंने हरी मिर्च का अचार यूज़ किया है, आपके पास टोमेटो केचप रहेगा, आप इसके टोमेटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हो। आम का अचार रहेगा तो आम के अचार के साथ भी सर्व कर सकते हो। जो भी सॉस आपके चॉइस के हिसाब से आप कौन सा भी ले सकते हो। तो आप देख सकते हो बहुत ही इंस्टेंट डिलीशियस रेसिपी है, बहुत ही कम टाइम में ये रेडी हो जाती है। तो हमारा besan chilla रेडी हो गया है, आप देख सकते हो कितना डिलीशियस लग रहा है। Thanks for watching my youtube channel. Thanks for watching this video till end. Do like, share, subscribe to my youtube channel which is Food Lovers. Thank you.